बहुत समय पहले की बात है। एक घना जंगल था जिसमें कई तरह के जानवर रहते थे। उस जंगल के बीचों बीच एक बड़ा सा झील था जिसमें हमेशा पानी भरा रहता था। झील के किनारे पर एक पुराना पीपल का पेड़ था जिसके नीचे एक गहरी गुफा थी। इस गुफा में एक सांप का परिवार रहता था। वह सांप था नागराज और उसकी पत्नी नागिन। उनके साथ गुफा में उनके छोटे-छोटे बच्चे भी रहते थे। नागराज और नागिन के चार बच्चे थे। सबसे बड़ा बच्चा था नागू, फिर नागिन, तीसरी बच्ची थी निंजा और सबसे छोटा बच्चा था चंदू। ये चारों बच्चे बहुत ही प्यारे और शैतान थे। वे हमेशा खेलते रहते थे और जंगल में छिपने छिपाने की खेल खेलते थे। एक दिन जब नागराज और नागिन शिकार पर गए हुए थे, तब नागू और उसकी बहनें अपने अपने खेल में व्यस्त थे। वे झील के पास खेलने लगे। अचानक एक गीदड़ उनके पास आ गया। गीदड़ ने उन्हें देखा और सोचा कि ये छोटे-छोटे बच्चे आसानी से उसके शिकारी बन सकते हैं। उसने बच्चों से कहा, नमस्ते छोटे दोस्तों, आप लोग यहाँ क्या कर रहे हो? नागू ने जवाब दिया, हम खेल रहे हैं, आप कौन हैं? गीदड़ ने कहा, मैं गीदड़ हूँ, मुझे जंगल के सारे जानवरों की कहानियाँ बहुत अच्छी लगती हैं। क्या आप मुझे कोई कहानी सुनाना चाहेंगे? नागू ने सोचा कि गीदड़ तो अच्छा है, क्यों ना इसे एक कहानी सुनाई जाए। उसने अपने भाई बहनों को देखा और कहा, ठीक है, हम तुम्हें एक कहानी सुनाएंगे। यह कहानी हमारे माता पिता की है। फिर नागू ने कहानी सुनाना शुरू किया। हमारे माता पिता बहुत अच्छे और दयालु हैं। वे जंगल के हर जानवर से मित्रता रखते हैं। एक बार जब हमारे माता पिता एक बड़े पर्वत पर शिकार पर गए थे, वे एक बूढ़ी चुड़ैल से मिले। चुड़ैल ने उन्हें देखा और कहा, मैं बहुत बीमार हूँ, क्या तुम मेरी मदद कर सकते हो? हमारे माता पिता ने उसकी मदद की और उसे एक दवा दी। चुड़ैल ने धन्यवाद करते हुए कहा, मैं तुम्हें एक आशीर्वाद देती हूँ। तुम्हारे बच्चों को कभी भी किसी मुसीबत का सामना नहीं करना पड़ेगा। यही कारण है कि हम कभी भी किसी भी खतरे का सामना नहीं करते। गीदड़ ने कहा, वाह, यह तो बहुत अच्छा हुआ। तुम्हारे माता पिता सच में दयालु हैं। तभी गीदड़ ने देखा कि नागराज और नागिन लौट रहे हैं। उसने बच्चों को अपनी योजनाएं बताई और जल्दी से वहां से भाग गया। जब नागराज और नागिन आए तो बच्चों ने उन्हें गीदड़ की बातों के बारे में बताया। नागिन ने कहा, बच्चों, तुम्हें किसी अजनबी पर भरोसा नहीं करना चाहिए। गीदड़ ने हमें देख लिया था और उसने सोचा कि हम उसकी मदद कर सकते हैं, लेकिन हमें हमेशा सतर्क रहना चाहिए। बच्चे समझ गए और उन्होंने सोचा कि अगली बार से वे अजनबियों से सावधान रहेंगे। इसके बाद वे अपने माता पिता की बातें मानने लगे और जंगल में शांति से रहने लगे। यही थी नागिन के बच्चों की कहानी, जो हमें सिखाती है कि किसी भी अजनबी पर अंधा विश्वास नहीं करना चाहिए और माता पिता की सलाह हमेशा माननी चाहिए। उम्मीद है कि आपको यह कहानी पसंद आई होगी।